Welcome to Swatistaan. मैं स्वाति कांवर शेयर करने जा रही हूँ आप सभी के साथ Pav Bhaji Platter की रेसिपी, जिसमें मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी Pav Bhaji Batata Vada, Tomato Rice, रायता और चटनी की रेसिपी। ये वीडियो थोड़ी सी स्पेशल है क्योंकि इस वीडियो को डालने के बाद Swatistaan की सौ रेसिपीज़ पूरी हो जाएंगी। अब ये प्लेटर आप अपने घर में आराम से बना सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में मैंने हर एक सिंगल डिटेल आप सभी के साथ शेयर करी है, कोई भी मल्टीटास्किंग नहीं करी है, हर एक डिश को अलग-अलग बनाया है ताकि आप इसको आराम से बना पाए अपने घर में। जब तक मैं आप सभी के साथ अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर देती तो मुझे खुद को सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती है और यही रीज़न है ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, पर आप इसको आराम से पहली बार में बना पाएंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम बनाएंगे भाजी। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए ये वेजिटेबल्स, इनको आपको प्रेशर कुकर में बॉईल करना है दो से तीन सीटी तक। दो से तीन सीटी में नॉर्मली वेजिटेबल्स बॉईल हो जाती हैं। पहली सीटी आपको लगानी है हाई फ्लेम पे और बाकी मीडियम फ्लेम पे। आपको इसी तरीके से कट करके फिर वेजिटेबल्स को बॉईल करना है। मैंने यहाँ पे वेजिटेबल्स में तीन आलू, दो शिमला मिर्च, दो गाजर, तीन चौथाई कप मटर, एक कप गोभी और तीन चौथाई कप Beans भी ली हैं। आप अपनी पसंद की कोई और वेजिटेबल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। बाकी हमको यहाँ पे चाहिए दो प्याज, इसको मैंने इस तरीके से रफली कट कर लिया है। चार टमाटर, इनको भी मैंने रफली कट कर लिया है। दो हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा, तीन से चार चुटकी भर हींग, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप इसकी जगह अदरक और लहसुन को क्रश करके भी डाल सकते हैं। डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच Kasuri Methi, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, दो चम्मच Pav Bhaji Masala, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आधा चम्मच Garam Masala और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया जो हम आखिर में डालेंगे। अब आपको कढ़ाई में तीन चम्मच तेल और दो चम्मच मक्खन डाल के इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म करना है। आप चाहें तो सिर्फ मक्खन भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर है। फिर जब ये अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो इसमें हींग और जीरा डालना है, अदरक लहसुन का पेस्ट। इनको आपको लगभग पाँच से दस सेकंड के लिए ऐसे ही भूनना है। फिर आपको इसमें ये प्याज डालनी है। प्याज को आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती। फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम ही रखनी है और इसी तरीके से बीच-बीच में लगातार आपको इसको चलाना है।
ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है। और जब ये इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आपको इस पॉइंट में ये टमाटर और हरी मिर्च डालनी है। इनको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और जब आप टमाटर डाल देंगे तो इस पॉइंट में ही आपको यहाँ पे Pav Bhaji Masala, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर को डालना है। इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आपको इसको ढक देना है फ्लेम को लो टू मीडियम करके तीन से चार मिनट के लिए। अब तीन से चार मिनट बाद आपको इसको फिर से मिक्स करना है। और जैसा कि आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गए हैं। तो अब आपको इनको थोड़ा सा मैश करने के बाद इसमें बाकी सारी चीज़ें डालनी है, Kasuri Methi क्रश करके, काली मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, और इनको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब आपको इनको मिक्स करने के बाद दो मिनट के लिए और ढकना है। फ्लेम अभी भी हमको यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखनी है। दो मिनट बाद अब इस पॉइंट में आपको इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद जो बॉइल्ड वेजिटेबल्स है उनको मैश करके डालना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से। और अब इनको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब यहाँ पे आपको बिल्कुल इसी तरीके से मिक्स करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं बीच-बीच में मैश भी कर रही हूँ। जब तक कि BHAJI बन नहीं जाती है इसी तरीके से बीच-बीच में आपको इसको लगातार चलाना है और मैश करते रहना है। अब बस इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आपको इसमें पानी ऐड करना है, एक से डेढ़ गिलास पानी। अगर आपका जो वेजिटेबल्स आपने बॉईल करी थी उसमें पानी बचता है तो प्रेफर करें कि आप वही पानी ऐड करें। मैं यहाँ पे वही वाला पानी ऐड करूँगी और पानी नहीं बचता है तो आप नॉर्मल पानी भी ऐड कर सकते हैं। और अब ये पानी डालने के बाद इनको अच्छी तरीके से आपको मिक्स करना है इसी तरीके से मैश करते हुए। और फ्लेम को अब आपको मीडियम कर देना है। दो तीन मिनट तक आप इसी तरीके से मैश करते हुए इनको मिक्स करें। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से। और फिर आपको इसको ढक देना है मीडियम फ्लेम पे ही पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें कलर आना स्टार्ट हो चुका है। तो अब आपको इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और मैश भी करते रहना है। आप चाहें तो मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे प्रेफर करती हूँ कि हाथों से ही इस तरीके से बीच-बीच में लगातार चलाती रहूँ। एकदम बहुत ज़्यादा वेजिटेबल्स मैं मैश नहीं करती हूँ BHAJI बनाते वक्त, इसी तरीके से धीरे-धीरे बीच-बीच में चलाते हुए मैश करना प्रेफर करती हूँ, क्योंकि जितने आराम से पेशेंस के साथ आप BHAJI बनाएंगे उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसी तरीके से बस आप इसको कुक करते रहिए।
यहाँ पे आपको आठ से दस मिनट के लिए इसको और पकाना है। पहले हमने इसको पाँच से छः मिनट के लिए पकाया था, फिर इसको थोड़ा सा मिक्स करा, मैश करा था, फिर दोबारा से आपको कवर करके आठ से दस मिनट के लिए पकाना है और आपको बिल्कुल इसी तरीके से कुछ दिखेगा। इसकी जो कंसिस्टेंसी आप उसमें फ़र्क देखेंगे और इसी तरीके से ही आपको आखिर तक मैश करते रहना है। और एक चीज़ का आपको और ध्यान रखना है कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी जल्दी थिक होती है। तो आप जब सर्व करने लगे, अगर आपको सर्व थोड़े टाइम बाद करना है तो आपको इसी कंसिस्टेंसी में इसको बंद कर देना है, फ्लेम को ऑफ कर देना है और आखिर में एक Garam Masala और हरा धनिया डाल के मिक्स करना है। आपकी भाजी तैयार है। और अगर आपको इसको तुरंत सर्व करना है तो कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि काफ़ी जल्दी गाढ़ी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आप इसको सर्व करें। उसी टाइम पे ही आपको फ्लेम बंद करनी है। मैंने यहाँ पे इस पॉइंट में फ्लेम को बंद कर दिया है क्योंकि अभी मुझे बाकी सारी चीज़ें भी बनानी है और उसके बाद मैं इसको सर्व करूँगी। चलिए अब दूसरी चीज़ बनाते हैं जो कि है चटनी। ये बहुत ही बेसिक चटनी है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये एक कप धनिया, आधा कप पुदीना, एक टमाटर छोटे साइज़ का, एक चम्मच जीरा, दो चुटकी भर हींग, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, तीन से चार हरी मिर्च, पाँच से छः लहसुन, एक चम्मच नींबू का रस, लगभग तीन से चार चम्मच आपको यहाँ पे पानी डालना है। और बस अब इसको अच्छी तरीके से पीस लें। ये बेसिक चटनी तैयार है। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अदरक भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर है। चलिए अब बनाते हैं नेक्स्ट रायता। इसमें मैंने बूंदी डाली है और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डाली हैं। ये मैंने यहाँ पे दो कप दही ली है। इसमें मैं ये डाल रही हूँ एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, चुटकी भर हींग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, तीन चौथाई कप पानी, आधा कप बूंदी और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अब इसको आपको विस्क की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसी तरीके से बिल्कुल लगातार चलाते हुए। मैंने रायता बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया है, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी ही रखी है क्योंकि प्लेटर में रायता इसी तरीके से अच्छा लगता है। बस हमारा रायता भी तैयार है। चलिए अब बनाते हैं Tomato पुलाव। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए एक प्याज, इसको मैंने इस तरीके से रफली कट कर लिया है। तीन टमाटर, दो हरी मिर्च। टमाटर यहाँ पे मैंने तीन लिए हैं क्योंकि Tomato पुलाव है, बहुत ज़्यादा वेजिटेबल यूज़ नहीं करी है। मेन फ्लेवर यहाँ पे टमाटर का ही आना चाहिए। तीन चौथाई कप मटर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप यहाँ पे भी अदरक और लहसुन को क्रश करके डाल सकते हैं। एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, तीन से चार चुटकी भर हींग।
यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, तीन चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। एक चम्मच Pav Bhaji Masala, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। आधा चम्मच Garam Masala और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया जो हम आखिर में डालेंगे। ये मैंने यहाँ पे एक गिलास चावल लिए थे, इनको मैंने अच्छी तरीके से वॉश करके पंद्रह मिनट के लिए भिगो लिया था। तो इसी तरीके से आपको चावलों को पहले भिगोना है। अब आपको यहाँ पे प्रेशर कुकर लेना है, इसमें दो चम्मच तेल और दो चम्मच मक्खन डालना है और फिर इसमें जब ये अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो ये तेज़पत्ता, राई, जीरा, हींग, अदरक, लहसुन का पेस्ट डालना है और कुछ सेकंड के लिए इसको चलाना है। फिर इसमें आपको ये प्याज डालनी है। यहाँ पे आपको प्याज को अच्छी तरीके से सौते करना है मीडियम फ्लेम पे ही। बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। जब ये इस तरीके से होने लग जाए तो इस पॉइंट में आप ये टमाटर और हरी मिर्च को डाल दें और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। फिर आपको इसमें मटर डालनी है। मटर डालने के बाद ये नमक, Pav Bhaji Masala, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब आपको इसको ढक देना है कम से कम दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही। इससे मसाले भी अच्छी तरीके से पक जाएँगे और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएँगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से। दो मिनट बाद आप इनको अच्छी तरीके से मैश कर लें। और अब आपको यहाँ पे ये चावल डालने हैं। चावल को डाल के इनको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अगर आपने यहाँ पे जैसे कि मैंने एक गिलास चावल लिए हैं तो अब आपको पानी डालना है डेढ़ गिलास। पानी डालने के बाद आपको इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और फिर इसको कवर करके प्रेशर कुक करना है एक सीटी तक पहले। एक सीटी आपको लगानी है हाई फ्लेम पे और फिर आपको फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पे इसको पकाना है दो से तीन मिनट तक बस और फिर फ्लेम को बंद कर देना है और फिर आपको पाँच मिनट तक ढक्कन खोलना नहीं है। इसी तरीके से इसकी भाप में ही इनको रहने देना है। फिर पाँच मिनट बाद आप इसका ढक्कन खोल सकते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे Tomato पुलाव एकदम तैयार हैं। अब आपको यहाँ पे आखिर में डालना है Garam Masala और कटा हुआ हरा धनिया। अभी मैं इसको एकदम से बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करूँगी क्योंकि अभी मैं इसको थोड़ी देर बाद सर्व करूँगी। ऐसा करने से यहाँ पे जो चावल हैं वो जल्दी ठंडे नहीं होंगे और ये रूखे रूखे नहीं लगेंगे क्योंकि अभी मैं इनको तुरंत सर्व नहीं करूँगी। अगर आप तुरंत सर्व करना चाहते हैं तो इसको आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, बट मैं इसको इस तरीके से थोड़ा सा चला के ही बंद करके इसको ढक के रखूँगी। ऐसा करने से जो चावल ठंडे होने के बाद रूखे रूखे हो जाते हैं, नहीं होंगे। चलिए नेक्स्ट बनाते हैं बटाटा वड़ा। बटाटा वड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन आलू लिए हैं। आलू को मैंने प्रेशर कुक कर लिया था दो से तीन सीटी तक। दो से तीन सीटी में आलू आराम से बॉईल हो जाते हैं। बाकी मैंने यहाँ पे लिया है ये नमक, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच राई, दो चुटकी भर हींग और ये चार से पाँच कड़ी पत्ते मैंने यहाँ पे लिए हैं, इनको मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग कोई और चीज़ भी ले सकते हैं। अब आपको यहाँ पे सबसे पहले एक पैन लेना है, उसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल के उसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म करना है। जब वो गर्म हो जाए तो आपको उसमें राई, कड़ी पत्ता, हींग डाल के इसको कुछ सेकंड के लिए ऐसे ही सौते करना है। और फिर आपको यहाँ पे ये मसाले डालने हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। इनको आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस लगभग दस सेकंड के लिए आपको इनको ऐसे रखना है लगातार चलाते हुए। और फिर आपको यहाँ पे जो मैश करे हुए उबले हुए आलू हैं इनको डाल देना है और फिर इनको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और इसी पॉइंट में आपको ये आमचूर पाउडर और नमक डालना है। बस अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद फ्लेम को बंद कर दें। हमारा ये जो मसाला है तैयार है, आपको इसको अब ठंडा करना है। चलिए तब तक हम बनाते हैं बैटर। बैटर बनाने के लिए आपको यहाँ पे एक कप बेसन लेना है, एक चौथाई चम्मच हल्दी, थोड़ा सा नमक डालना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और अब इसको मिक्स करने के बाद आपको इसको लगातार चलाते हुए बैचेस में पानी डालना है। आपको यहाँ पे बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो गाढ़ी ही रखनी है। इसी तरीके से लगातार चलाते हुए थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें, इसमें कोई भी गांठ नहीं रहनी चाहिए। और ये देखिए आपको इसी तरीके से गाढ़ी कंसिस्टेंसी का बैटर रखना है। और जब ये मसाला ठंडा हो जाए तो हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लें और इसका थोड़ा सा पोर्शन लें, इसको मैश कर लें और इसी तरीके से प्रेस करते हुए इसकी राउंड शेप दें। और ये देखिए आपको इसी तरीके से बॉल्स की शेप देनी है इसको इस तरीके से स्मूथ करने के बाद। और इसी तरीके से आप बाकी सारे भी बना लें। मैं यहाँ पे आपको अभी दो बना के दिखाऊंगी। अब आपको तेल को गरम करना है मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करने के लिए। और अब बैटर में आपको ये बॉल्स डालनी है। इसको अच्छी तरीके से डिप करने के बाद आपको जब तेल गरम हो जाए तो ये बॉल डालनी है। और कुछ सेकंड तक आपको इसको छेड़ना नहीं है ताकि जो ऑयल की कोटिंग है वो इनमें अच्छी तरीके से हो जाए। और फिर कुछ सेकंड बाद आपको इसको बीच-बीच में लगातार चलाना है और फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है। इनको बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जब बेसन अच्छी तरीके से पक जाए, इसमें अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए, तो बस इसी तरीके से बीच-बीच में लगातार चलाते रहिए। और जब ये इस कलर के हो जाएं, जैसा कि आप देख सकते हैं, इनको निकाल लें। हमारे बटाटा वड़ा भी तैयार हैं। इनको किसी एब्जॉर्बिंग पेपर में निकालें। अब बस बची है हमारी आखिरी चीज़ जो कि है पाव को सेकना। पाव को सेकने के लिए आपको एक तवा लेना है, उसमें आपको ये मक्खन की कोटिंग अच्छी तरीके से करनी है, इस तरीके से स्प्रेड कर देना है। फिर इसमें थोड़ा सा Pav Bhaji Masala स्प्रिंकल करना है, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करना है और फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दें। और फिर आपको यहाँ पे पाव को रखना है, इनको अच्छी तरीके से दोनों तरफ से सेकना है। मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा मक्खन नहीं लगा रही हूँ, ये आपके ऊपर है आपको कितना मक्खन यूज़ करना है, उसके अकॉर्डिंग आप इनको सेक सकते हैं। बस आपको लगभग एक मिनट लगेंगे यहाँ पे इनको दोनों तरफ से सेकने के लिए।
मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छी तरीके से सेक लें और बस पाव भी हमारे रेडी हैं। अब चलिए हमारे प्लेटर को हम अच्छी तरीके से सर्व करते हैं। तो ये रहा हमारा Pav Bhaji Platter, जिसमें है Pav Bhaji Batata Vada, Tomato Rice, रायता, चटनी, सलाद और एक छोटा सा नींबू का स्लाइस। ये है परफेक्ट Pav Bhaji Platter और इसको कैसे बनाना है ये मैं आपको अच्छी तरीके से बता चुकी हूँ, एक्सप्लेन कर दिया है। अब आप ये अपने घर में आराम से बना सकते हैं। इनका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत बढ़िया है, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और फ्लेवर्स आप जैसा कि देख सकते हैं, इनका जो फ्लेवर्स है मैंने इस तरीके से बैलेंस करा है कि INGREDIENTS तो वही हैं सब में, मगर जैसे कि आपने देखा BHAJI में मैंने काफ़ी ज़्यादा वेजिटेबल्स यूज़ करी है और दूसरी साइड मैंने पुलाव में सिर्फ टमाटर का जो मेन फ्लेवर है उसको ज़्यादा फोकस करा है। तो इसलिए यहाँ पे रायते को मैंने एकदम सिंपल रखा है, चटनी थोड़ी सी स्पाइसी रखी है। बटाटा वड़ा का अपना एक अलग टेस्ट है, तो सभी चीज़ें एक दूसरे को अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रही है। और यही चीज़ें जो प्लेटर में हमको ध्यान रखनी होती है, क्योंकि प्लेटर में जो चीज़ें हैं वो मिलती जुलती होती हैं, तो INGREDIENTS ऑलमोस्ट सेम होते हैं, बस बनाने का तरीका और जो मेन फ्लेवर है आपको किस में ज़्यादा फोकस रखना है इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि कैसे आपको हर एक डिश का जो टेस्ट है वो एकदम अलग-अलग रखना है। और बस मैं आखिर में ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ, रायते में भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा Pav Bhaji Masala बाकी चीज़ों में स्प्रिंकल कर रही हूँ। हमारा Pav Bhaji Platter तैयार है। ये एक कंप्लीट मील है। अब आप भी इसको जल्दी से ज़रूर बनाएं, ये आप सभी को काफ़ी पसंद आएगा। INGREDIENTS की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करें ताकि आपको मेरी रेसिपीज़ से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलती रहें। सो ये है मेरी Pav Bhaji Platter की रेसिपी। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट पे बताएं आपको आपकी फैमिली मेम्बर्स को ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसको जल्दी से कर लें और सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching.